इस वीडियो में हम लोग class 4 science का chapter 1 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है rang birange khilte phool। ये chapter 1 है। तो इस वीडियो में हम लोग A to Z question answer solve करने वाले हैं। ये पोएम कविता पढ़ेंगे और पूरा सॉल्व करेंगे। इसमें फूलों के बारे में पढ़ना है, ठीक है। क्लास 4 इंग्लिश और हिंदी का वीडियो पहले ही बना चुके हैं, अगर आप नहीं देखें तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिए हैं, या फिर आप सीधे प्लेलिस्ट से जाकर उन सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। class 4 English bihar board और class 4 Hindi bihar board का प्लेलिस्ट है। class 4 science का प्लेलिस्ट तो बना ही रहे हैं आप सबके कहने पे। तो देखिए क्या लिखा हुआ, लाल लाल और पीले फूल खिलते रंग रंगीले फूल, इंद्रधनुष से सतरंगे दिखते प्यारे प्यारे फूल। तो क्या बोला जा रहा है कि कहीं फूल लाल लाल रंग के दिखते हैं, कहीं पीले रंग के दिखते हैं, कहीं रंग रंगीले दिखते हैं, यानी कई रंगों के, सब कलर मिक्स रहता है उसमें। और इंद्रधनुष से सतरंगे दिखते प्यारे प्यारे फूल, और कहीं कहीं क्या विभिन्न रंगों के, एक स्थान पर विभिन्न रंगों के, जैसे, जैसे इंद्रधनुष में 7 रंग होता है ना, बिल्कुल उस तरह से विभिन्न रंगों के एक स्थान पर फूल देखने को मिलते हैं। और ये फूल देखने में क्या प्यारे प्यारे लगते हैं। आगे बोला जा रहा है इनकी महक हमको मोहे, मोहे यानी क्या मन को मोह लेती है। गंध इनकी सबको सोहे, तो सबको पसंद होता है इनका गंध फूलों का। भीनी भीनी खुशबू वाले मस्ती में भर देते फूल, तो इन रंग बिरंगे फूलों को देखकर क्या होता है, मन खुश हो जाता है। आगे देखिए, बाग बगीचे या तालाब में, कभी दिन में कभी रात में, सर्दी गर्मी या बरसात में खिल जाते हैं सुंदर फूल। तो फूल क्या होते हैं, विभिन्न प्रकार के होते हैं। तो बाग बगीचे में रोपे जाते हैं, तालाब में अपना आप उग जाता है। कोई कोई फूल दिन में उगता है, है ना, दिन में खिलता है। कोई कोई फूल क्या रात में खिलता है। कोई फूल क्या सर्दी में होता है, कभी कोई गर्मी में, कोई फूल बरसात में होता है। वो फूल के गुण पे डिपेंड करता है, फूल पे डिपेंड करता है कि वो सर्दी गर्मी या बरसात कब होगा, दिन में खिलेगा कि रात में खिलेगा। खिल जाते हैं सुंदर फूल तो, लेकिन सभी फूल क्या होता है देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं, जैसे ये फोटो में दिखाया गया, बहुत ही सुंदर फूल है। आगे बोला जा रहा है मीठा मीठा शहद बनाते हैं, बन इत्र खुशबू फैलाते हैं, रंगरेजों के मन को भाते हैं, मालाओं में गुथ जाते हैं फूल। तो एक जो फूल है, फूल का विभिन्न उपयोग है। पहला होता है कि फूलों में जो मकरंद होता है ना, तो मधुमक्खियाँ चूस लेती है और फिर शहद बनाती है, मीठा मीठा शहद बनाती है जिसे हम सब खाते हैं। बन इत्र खुशबू फैलाते हैं और इन फूलों से क्या होता है, इत्र बनता है, ठीक है, सेंट बनता है। रंगरेजों के मन को भाते हैं, रंगरेज कहते हैं जो फूलों से ना रंग बनाते हैं। तो विभिन्न प्रकार के फूलों को देखते हैं तो फिर उसका रस निचोड़ करके विभिन्न प्रकार के विभिन्न रंगों के रंग बनाते हैं। मालाओं में गुथ जाते फूल, और ढेर सारे फूल जब माला में गुथ देते हैं तो हार बन जाता है और उसको भगवान पे चढ़ाते हैं।
ठीक है, तो इस तरह से इसमें है ना फूलों के बारे में अच्छे से बताया हुआ था। तो चलिए अब question answer पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ पहला, आपने भी कई तरह के फूल देखे होंगे, इनके नाम लिखिए। तो जो जो फूल का फूल आप देखे हैं ना तो उसका नाम आप लिख दीजिएगा। तो चलिए बताते हैं। तो देखिए, आपने भी कई तरह के फूल देखे होंगे, इनके नाम लिखिए। तो आप जो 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 फूल का नाम दे, फूल देखे हैं ना तो उसका नाम लिखिएगा। यहाँ पर हम जो देखें वो आपको बता रहे हैं। गुलाब, गेंदा, गुलदाउदी, रजनीगंधा, कमल, बेला, चमेली, श्वेत कनेर, रात रानी इत्यादि लिख देते हैं। देखे तो ढेर सारा फूल, तो इसमें इतना लिख देंगे तो काफ़ी है, इसलिए इत्यादि लिख दिए। टू में बोला जा रहा है फूलों का उपयोग किन किन कार्यों में होता है, लिखिए। तो देखिए उत्तर लिखेंगे, रंगरेज फूलों से रंग बनाते हैं, किसान फूल बेचकर पैसा कमाते हैं, हम लोग इसे खरीदकर भगवान को अर्पित करते हैं और मधुमक्खियाँ इसके रस को चूसकर शहद बनाती है। तो ये सब क्या है, फूलों का उपयोग है। आगे थ्री में है, कुछ फूल दिन में खिलते हैं तो कुछ रात में। सही बात है, कुछ फूल दिन में खिलते हैं, कुछ रात में खिलते हैं, कुछ धरती पे खिलते हैं यानी ज़मीन पे, और कुछ पानी में खिलते हैं। कुछ फूल वर्ष भर खिलते हैं यानी सालों भर रहता है। तो कुछ फूल सर्दी, गर्मी या सिर्फ बरसात में ही खिलते हैं। तो ये सब बताया जा रहा है। तो देखिए टू में पूछा जा रहा है कि नहीं दो फूलों का नाम बताइए जो लाल रंग के हैं, सफ़ेद, ये सब ये सब पूछा जा रहा है। तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे, जो लाल रंग के हैं दो दो बताना है। तो लाल रंग का फूल क्या होता है, गुलाब होता है और रतन जोत होता है। ठीक है, इसका पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिंक दे दिए, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सफ़ेद रंग का कौन होता है, बेली और चमेली। पीला रंग का कौन होता है, कौन सा फूल, गेंदा और चंपा, ये पीला रंग का होता है। पानी में खिलते हैं तो कमल और केवड़ा, ये पानी में खिलते हैं। जिनको आंख बंद करके खुशबू से भी पहचान सकते हैं, तो गुलाब और गेंदा है ना बहुत महकता है, तो इसको आंख बंद करके खुशबू से भी पहचान सकते हैं। तो ये सब है। थ्री देखिए क्या लिखा हुआ, क्या आप बता सकते हैं कि कौन से फूल दिन में खिलते हैं और कौन से फूल रात में खिलते हैं। तो दिन में खिलेंगे, ठीक है, जो दिन में खिलेंगे ना तो इसको इस बॉक्स में, जो रात में खिलेंगे इसको इस बॉक्स में। तो चलिए बताते हैं, ये सब आप याद कर लीजिएगा। देखिए दिन में कौन कौन खिलता है, कौन कौन सा फूल खिलता है। देखिए गुलाब खिलता है, गेंदा खिलता है, सूरजमुखी, गुलदाउदी और उड़हुल, ये सभी दिन में खिलने वाले फूल हैं। रात में कौन कौन से फूल खिलते हैं, बेला, चमेली, श्वेत कनेर, रात रानी और रजनीगंधा, ये सब रात में खिलने वाले फूल हैं। तो इसको आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए फोर, किस मौसम में कौन से फूल खिलते हैं? किस मौसम में कौन से फूल खिलते हैं? सारणी में भरिए। सर्दी में यानी ठंडा में तो इस सारणी में भरेंगे, गर्मी में इसमें, बरसात में इसमें, और साल भर जो सालों भर खिलता है, ठीक ना, बारह महीना, तो उसको लिख देंगे। तो उत्तर लिखेंगे, सर्दी में खिलता है कौन? गुलाब, डहलिया, गुलदाउदी, हरसिंगार, ये सभी फूल है ना, गुलाब, डहलिया, गुलदाउदी, हरसिंगार सर्दी में यानी ठंड में खिलने वाले फूल हैं। गर्मी में कौन खिलता है? बेली, चमेली, कनैल, धतूरा, ये सभी गर्मी में, ठीक है, ये सभी गर्मी में खिलने वाले फूल हैं। बरसात में कौन है? बालसन, टेसू, गुलमोहर, चंपा, ये सभी बरसात में खिलने वाले फूल हैं। और जो सालों भर खिलता है यानी बारह महीने खिलता है, ठीक है, तो देखिए गेंदा, गुलाब, बेगन बेलिया और उड़हुल, ये सालों भर खिलते हैं, ठीक है, सालों भर। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ। फाइव, आपने फूलों को विभिन्न भिन्न प्रकार के पेड़ पौधों पर खिलते हुए देखा होगा, ठीक है, भिन्न भिन्न प्रकार के पेड़ पौधों पर खिलते हुए देखा होगा, सही है। कुछ फूल झाड़ीदार पौधों पर खिलते हैं, ठीक है, झाड़ीदार पौधों पर खिलते हैं। कुछ बड़े बड़े पेड़ों पर खिलते हैं और कुछ लंबी लंबी लताओं पर खिलते हैं, ठीक है। तो देखिए इनके नाम सारणी में लिखे हैं, तो यहाँ क्या बोला जरा सारणी में लिखना है। तो पेड़ों पर खिलने वाले फूल इसमें लिखेंगे, झाड़ीदार पेड़ों पर खिलने वाले फूल इसमें लिखेंगे, लताओं पर खिलने वाले फूल इसमें लिखेंगे। लताओं यानी क्या, लत्तर, ठीक है। तो चलिए आपको बताते हैं। देखिए पेड़ों पर खिलने वाले फूल कौन कौन पेड़ पे खिलता है? कनैल, हरसिंगार, गुलमोहर, सेमल, ये सभी फूल पेड़ों पर खिलने वाले फूल हैं। झाड़ीदार पेड़ों पर कौन खिलता है? चमेली, बेली, गुलाब और गेंदा, ये सभी झाड़ीदार पौधों पर खिलने वाले फूल हैं। और लताओं पे यानी लत्तर पे कौन कौन फूल खिलता है? बेगन बेलिया, जापानी गुलाब, चमेली और लौकी, ठीक है, लौकी का भी फूल होता है। तो ये सब क्या है? ये सब लताओं पर खिलने वाले फूल हैं, ठीक है। टू देखिए, टू, क्या कोई ऐसे पेड़ पौधे हैं जिन पर फूल नहीं खिलते हैं? लिखिए, फूल खिलता ही नहीं है। तो देखिए उत्तर लिखेंगे पान, बेत, क्रोटन, मनी प्लांट, ये सब में फूल नहीं खिलता है, ठीक है। ये सब पौधे हैं ना, तो इनमें फूल नहीं खिलता। सिक्स देखिए, सिक्स, अपने साथियों के साथ आसपास के पौधों पर खिले किसी फूल को जाकर देखिए तथा उसका चित्र बनाइए। तो अपने साथियों के साथ जाना है और कोई फूल को देखना है और उसका चित्र बनाना है और उसके बारे में बताना है। देखिए तो हम जो देखें उसका बता रहे हैं, तो ये हम गुलाब देखे हैं, गुलाब, तो गुलाब का फूल बना दिए और पत्ता उत्ता भी बना दिए, रंगना भी है, रंग भी दिए।
अब आगे देखिए, सवाल जो पूछा जाएगा वो जवाब देना है। अब बताइए, आपने किस फूल को देखा? तो गुलाब फूल को देखे हैं। फूल का रंग कौन सा है? तो लाल है। क्या फूल में गंध है? तो गुलाब में तो गंध होता ही है, तो हाँ लिख दिए। फूल का पौधा ज़मीन पर है या पानी में है? तो गुलाब तो ज़मीन पर उगता है, तो ज़मीन पर। आगे देखिए क्या लिखा हुआ, फूल का आकार कैसा है? तो फूल का आकार तो गोल जैसा है, ठीक है ना, लगभग लगभग क्या है, गोल जैसा है, लगभग लगभग इसको गोल मान सकते हैं। तो आगे देखते हैं, आगे और क्या पूछा गया है, अकेले खेलता है या गुच्छों में? तो ये अकेले था। फूलों में कितनी पंखुड़ियाँ हैं? तो गिने थे तो लगभग लगभग दस था। पंखुड़ियाँ आपस में जुड़ी हैं या अलग अलग हैं? तो अलग अलग हैं पंखुड़ियाँ। पंखुड़ियाँ यानी क्या, ये जो है ना, ये जो पंखुड़ी है, इसको तोड़ेंगे ना इसको तो पत्ता जैसा निकलेगा, ठीक है, तो उसको पंखुड़ी बोलते हैं। नेक्स्ट है, पंखुड़ियाँ आपस में जुड़ी हैं या अलग अलग हैं? तो अलग अलग हैं। पंखुड़ियों के निचले हिस्से को ढकने वाली अंखुड़ियाँ किस रंग की हैं? तो हरी हैं। अंखुड़ियाँ, ये जो अंखुड़ियाँ हैं ना, ठीक है, ये जो अंखुड़ियाँ इस किसको कहते हैं? तो देखिए यहाँ पर किसको कहते हैं, तो ये जो है ना, ये अंखुड़ियाँ, ये जो ग्रीन कलर का दिखाई पड़ रहा है, ये ये वाला पोर्शन, ये अंखुड़ियाँ हैं, ठीक है। आगे देखिए, इन अंखुड़ियों की संख्या कितनी है? तो छः है। अंखुड़ियाँ आपस में जुड़ी हैं या अलग अलग हैं? तो अलग अलग हैं, ठीक है। अंखुड़ियाँ सभी क्या अलग अलग हैं। गुलाब में अंखुड़ियाँ अलग अलग होती हैं। आगे देखिए क्या लिखा हुआ, इस गतिविधि को चार से पांच फूलों के साथ कीजिए। जो अभी किए हैं ना कि उसको देखे हैं, फिगर बनाया है, और ये जो सवाल है ना, ये जितने प्रकार के सवाल हैं वो सबका क्या किए, जवाब दिए हैं, ठीक है। तो वही सब क्या करना, चार से पांच फूलों के साथ करना है, तो कर लीजिएगा, आसपास जाइएगा, देखिएगा, उसका चित्र बना दीजिएगा और फिर जो जो बताया गया है वो लिख दीजिएगा जो पूछा गया है। सेवन है, अपने आसपास की किन्हीं तीन पौधों की कलियों और फूलों का चयन कीजिए। तीन पौधों की कलियों का, ठीक है। आप इन पौधों पर खिली हुई एक दो कलियों पर धागा बांधकर निशान लगाइए, ठीक है। एक दो कलियों पर धागा बांधकर निशान लगाएंगे। अब कुछ दिनों तक इन कलियों को ध्यान से देखें, कुछ दिनों तक ध्यान से देखेंगे कि कैसे बढ़ रहे हैं, ठीक है, कली से फूल कितने दिनों में बन रहा है, और बताइए कि कलियां कितने दिनों में खिलकर फूल बन गए, ठीक है। तो अच्छे से ऑब्जर्व करना है, कितना कितना पौधा के कलियों पर, तीन पौधों की कलियों पर। कलियां बोलते हैं ना, जब फूल उगने वाला होता है ना, वो छोटा सा रहता है, उसको कली बोलते हैं। तो देखिए ऑब्जर्व किए हैं, ये फूल का नाम कौन कौन सा फूल लिए हैं, गमला में उगा हुआ है, गुलाब, ओढ़ोल और कनैल।
तो पहली बार किस तिथि को देख कली के देखें? तो इकतीस मार्च को देखे थे, इकतीस तीन, ठीक है ना, तीनों को इकतीस मार्च को देखे था, तो लिख दिया इकतीस तीन, ठीक है, दो हज़ार बाईस को देखे था। ये बहुत पहले बना चुके थे पीडीएफ, बस वीडियो बनाना था, ठीक है, इसलिए यहाँ पर दो हज़ार बाईस लिखा हुआ था, आप दो हज़ार तेईस लिख सकते हैं। किस तिथि को कली फूल बन गए? तो ये ना, ये काफ़ी टाइम लगा था, काफ़ी टाइम। तो इकतीस तारीख को देखे थे, ठीक है ना, इकतीस मार्च को देखे थे, तो चार अप्रैल को एक फूल बन गया था। तो चार चार, ठीक है, ये उड़हुल बना था तीन, ठीक है ना, अप्रैल को, और ये चार अप्रैल को कली से क्या फूल बन गया था, ठीक है ना, अच्छे से खिल गया था, ठीक है। उसके बाद देखिए, फूल कई लोगों की रोजी रोटी के साधन है। कुछ लोग फूलों की खेती करते हैं तो कुछ लोग फूल या उससे बनी चीज़ों की खरीद बिक्री करते हैं। तो ये तो सही बोला जा रहा है। आगे क्या बोला जा रहा है, क्या आपके गांव या शहर में कोई फूल बेचने वाला या बेचने वाली है? उनके पास जाकर पता कीजिए। क्या पता करना है? वह कौन-कौन से फूल बेच रहा है या बेच रही है, प्रत्येक फूल का मूल्य क्या है। तो देखिए यहाँ इसमें फूल का नाम लिखना है और इसमें मूल्य लिखना है, तो लिखाते हैं आपको। देखिए फूल का नाम गुलाब, देखिए दस रुपये पीस मिलता है, एक गुलाब दस रुपये का, गेंदा छः रुपये का, उड़हुल पाँच रुपये का, चमेली तीन रुपये का, तीन रुपये पर, पर पीस, ठीक है। आगे देखिए, वह फूल कहाँ से लाता है या लाती है? तो वह फूल बाजार से खरीद कर लाता है, ठीक है, एक लड़का है उसी से, है ना, ये सब पूछे हैं, तो वो फूल बेचने का कार्य करता है, तो उससे पूछ करके आपको बता रहे हैं। तो आप अपने अपने आसपास में जितने कोई भी फूल बेचने वाले या बेचने वाले रहेगा ना, तो उससे पूछ करके आप लिख सकते हैं। थ्री है, वह फूलों से बनी किन किन चीज़ों की बिक्री करता है या करती है, फूलों से बनी विभिन्न चीज़ों के मूल्य क्या हैं, तो क्या क्या मूल्य है तो बताते हैं आपको। तो देखिए फूलों से बनी सामग्री, फूलों से क्या क्या बनता है? देखिए गेंदे का हार बनता है, बुके बनता है, जो पॉलीथीन में पूरा पैक नहीं रहता है, गिफ्ट देने में काम आता है वो, उसको बुके बोलते हैं, ठीक है। तो गेंदा का हार देखिए बीस रुपये का एक गेंदे का हार मिलता है, बुके, ठीक है। गेंदे का हार ये महावीर मंदिर में भी मिलता है, ठीक है ना, भगवान भगवान को चढ़ाया जाता है। बुके सौ रुपया का एक, ये मिनिमम है, और भी महंगा महंगा मिलता है। चमेली का हार बीस रुपया का एक, गुलाब का बुके, ठीक है, एक सौ पचास रुपया का एक, उड़हुल का हार, ठीक है, उड़हुल का हार ये बीस रुपया का एक मिलता है, एक माला। तो ये सब बता दिया आपको। नाइन देखिए, नाइन क्या लिखा हुआ, क्या आपके गांव में फूलों की खेती होती है? तो नहीं नहीं, मेरे गांव में नहीं होती। अगर आपके गांव में होती है तो हाँ लिख दीजिएगा।
टू है, इससे क्या लाभ होता है? फूलों की खेती से क्या लाभ होता है? देखिए, फूलों की खेती जहाँ होती है वहाँ पर्यावरण स्वच्छ रहता है। तो उत्तर लिखेंगे, फूलों की खेती जहाँ होती है वहाँ पर्यावरण स्वच्छ रहता है। रंगरेज इससे रंग बनाते हैं और किसान फूल बेचकर पैसा कमाते हैं। तो इस तरह से क्या है, ये रोजी रोजगार का साधन बन जाता है, ठीक है, किसानों के लिए। तो फसलों की खेती के अलावा क्या फूलों की खेती भी करते हैं और अपनी आजीविका चलाते हैं। तो इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। आई होप आपके वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.